हेलो साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Science Skill की इस चैनल पे। साथियों, अगर आप MMHAPU बोले तो Maulana Mazharul Haq Arabic and Persian University से आप बीएड कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है साथियों। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर बीएड कर रहे हैं और बीएड अगर फर्स्ट ईयर के आपका तैयारी करना होगा तो इस क्वेश्चंस को देखकर आपको बहुत हेल्प मिलेगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस जो पीडीएफ में आपको हम अभी अवेलेबल करा रहे हैं वीडियो के माध्यम से, तो ये क्वेश्चन 2020-22 के सेशन, यानी कि जो 2020-22 का जो सेशन है उसमें फर्स्ट ईयर का ये पूछा हुआ क्वेश्चन है और ये है सेकेंड पेपर का क्वेश्चन। साथियों, सेकेंड पेपर का क्वेश्चन है, बोले तो कॉन्टेम्पोररी इंडिया एंड एजुकेशन, इसका ये सेकेंड पेपर है। और इस सेकेंड पेपर का एक यहाँ पे आप देख भी पा रहे होंगे कि ये सेकेंड पेपर इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे आप गौर कीजिए, यहाँ 102 लिखा हुआ है। तो 102 का मतलब होता है ये कोड होता है सेकंड पेपर का, इसका नाम है कॉन्टेम्पोररी इंडिया एंड एजुकेशन। और ये सेकंड पेपर टोटल तीन घंटे का होता है, 80 मार्क्स की होती है। ऐसे ये टोटल 100 मार्क्स का होता है साथियों, लेकिन ये 20 नंबर आप जिस कॉलेज में एडमिशन लेते हैं वहाँ पे आपको कॉलेज के थ्रू प्रैक्टिकल जिसको कह सकते हैं 20 मार्क्स प्रैक्टिकल में आपको मिलेगा। आपको सेंटर पे 80 मार्क्स का एग्जाम लिखना होता है। चलिए कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे पढ़ लेते हैं। पहले सबसे पहला इंस्ट्रक्शन ये दिया रहता है कि आप जो क्वेश्चंस दिए रहते हैं आप अपने शब्दों में अपने विचार से दीजिए और सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। बोले तो हमको पांच क्वेश्चंस का जवाब देने होते हैं। टोटल फाइव यूनिट्स रहती है, यानी कि टोटल फाइव यूनिट्स में से फाइव का क्वेश्चन देना रहता है। एक यूनिट में टू क्वेश्चंस रहते हैं तो फाइव इंटू टू बोले तो टेन क्वेश्चंस टोटली हो जाते हैं साथियों। अब एक यूनिट से कोई एक का कंपलसरी देना होता है और ये 80 मार्क्स होता है, एक क्वेश्चन आपका 16 मार्क्स के होते हैं। तो चलिए अब आइए जानते हैं कि किस किस यूनिट से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं 2020-22 के एग्जाम बीएड फर्स्ट ईयर में कॉन्टेम्पोररी इंडिया एंड एजुकेशन से बोले तो सेकेंड पेपर का। तो सबसे पहले यूनिट वन का बात कर लेते हैं। यूनिट वन में कुछ इस तरीके से वन और टू क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है what do you mean by education, education से आप क्या समझते हैं, और फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल सिस्टम एजुकेशन को आपको एक्सप्लेन करना है। दूसरा पूछा हुआ है कि अंडरस्टैंडिंग बाय ट्रेनिंग, यानी कि आप ट्रेनिंग से किस प्रकार आ, क्या समझते हैं, और आपको बताना है कि training and education sorry instructions में क्या डिफरेंसेस है। तो ये यूनिट वन का क्वेश्चन था।
अब जरा बात कर लेते हैं यूनिट टू का क्वेश्चन। तो थ्री नंबर और फोर नंबर, ये यूनिट टू का क्वेश्चन है, सॉरी। और ये पहला इसमें यूनिट टू का क्वेश्चन है, the function of healthy and democracy resist good education of its citizen discuss करना है। Education and economic development of the nation inter related to each other, आपको बताना है कि एजुकेशन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट एक दूसरे से किस प्रकार संबंध रखते हैं, एक दूसरे से किस प्रकार संबंधित है। तो ये यूनिट टू को, को, का क्वेश्चन है। ठीक उसी प्रकार अगर हम बात करें तो यूनिट थ्री में भी दो क्वेश्चन है, नंबर फाइव एंड सिक्स। इसमें बताना है कि what is philosophy और रिलेशन बताना बताना है कि एजुकेशन और फिलोसफी में किस प्रकार रिलेशन है। उसके बाद सिक्स है discuss the educational philosophy pragmatism with reference related to knowledge and value, यानी कि इसमें आपको बताना है कि एजुकेशनल फिलोसफी प्रोग्रामेटिज्म जो है वो किस प्रकार, किसके अपेक्षा रिलेटेड नॉलेज एंड वैल्यू, यानी कि आपको फिलोसफी को बताना है रियलिटी नॉलेज एंड वैल्यू को संदर्भ में रखते हुए। तो कुछ इस प्रकार थे यूनिट थ्री का क्वेश्चंस। अगर हम फोर का बात करें तो फोर का नंबर में भी दो क्वेश्चन है और यूनिट फोर हो या यूनिट फाइव हो, किस सभी यूनिट से आपको एक एक क्वेश्चंस करने होते हैं। इसमें बोल रहा है कि describe in details of educational philosophy, यानी कि फोर यूनिट्स में पूछा हुआ है एजुकेशनल फिलोसफी बताइए रविंद्रनाथ टैगोर का, कि रविंद्रनाथ टैगोर जो है वो शिक्षा के दर्शन में किस प्रकार क्या-क्या बताए थे। और एट नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है describe the brief of Maria Montessori philosophy of education, यानी कि मैरिया मॉन्टेसरी का आप फिलोसफी बता सकते हैं या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। बने यूनिट फोर में ये दो क्वेश्चंस करने हैं आपको। फिर उसी तरीके से यूनिट फाइव में भी है, यूनिट फाइव में भी टू क्वेश्चंस है और टू क्वेश्चंस में से किसी एक का जवाब देना है। इसमें नाइन नंबर क्वेश्चन है, what do you mean by equality in the context education, बोल रहा है कि एजुकेशन में किस प्रकार समानता होना चाहिए। और describe constitutional rights in this regard, बोल रहा है कि आप संवैधानिक अधिकारों को ध्यान में रखते हुए आप डिस्क्राइब करिए। नंबर टेन कह रहा है कि write short notes on two of the following, मतलब कि टोटल हमें फोर दिया हुआ है यहाँ पे ए बी सी डी करके, इसमें से किसी टू पे आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं, या तो सर्व शिक्षा अभियान है या सस्टिज्म इन इंडिया एजुकेशन है या फिर एजुकेशन फॉर वीकनेस सेक्शन है या यूजीसी है, इसमें से किसी दो को आपको करने हैं अगर आप टेन नंबर का आंसर देना चाहते हैं तो। तो कुछ इस तरीके से, से थे कुछ आए हुए MMHAPU में क्वेश्चंस। तो साथियों आज के लिए इतना ही, और फिर नेक्स्ट जो पेपर होंगी उस पेपर का भी हम इस चैनल पे अपलोड कर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।